हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy Z Flip five phone में आप लोग internet speed problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy Z Flip five phone है और इस फ़ोन में जो है इंटरनेट स्पीड जो है वो एकदम कम हो गया है, तो आपको जो है internet speed problem देखने को मिल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कनेक्शंस का, तो इस कनेक्शंस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन होगा गाइस मोबाइल नेटवर्क्स का, तो इस मोबाइल नेटवर्क्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं नेटवर्क मोड का एक ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर देंगे। अगर आप लोग फाइव जी यूज़ करते हो तो यहाँ पर ये जो है एल टी ई में सेट है, मतलब फोर जी में यहाँ पर सेट होगा, तब भी आपके फ़ोन में internet speed problem देखने को मिल जाएगा। तो इसको आप लोग फाइव जी में सेट करके रखिए। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर से बैक आ जाना है। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो नीचे स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। नीचे आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस जनरल मैनेजमेंट का, तो इस जनरल मैनेजमेंट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे एक पर आप लोगों को रीसेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, रीसेट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। आपका फ़ोन का जो पासवर्ड है उसको डाल दीजिए। डालने के बाद रीसेट का ऑप्शन आएगा, रीसेट पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ही आपका जो मोबाइल का जो डाटा का सेटिंग्स होता है वो रीसेट हो जाएगा। रीसेट होने के बाद आपका जो internet speed problem है वो भी ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Samsung Galaxy Z Flip five phone में internet speed problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।